हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। आज के हमारे इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूँ और डेमो दिखाने वाली हूँ Gold Bleach, जो कि है श्रेयल्स कॉस्मेटिक्स का।
OxyDerm
और ये जो कॉस्मेटिक्स ब्रांड है काफ़ी फेमस है, आप सभी सुने होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस।
वीडियो को। तो सबसे
पहले मैं यहाँ पे फेस वॉश करूँगी और उसके लिए मैंने यूज किया है यहाँ पे न्यूट का goat milk infused face wash. और ये फेस वॉश बहुत ही अच्छा है, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से नरिश करती है। आपको बिल्कुल भी फेस वॉश करने के बाद स्किन आपको ड्राई फील नहीं होगा। आप जब भी इस bleach करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने face को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना होगा। उस पर किसी भी तरीके का क्रीम, मेकअप या कुछ भी चीज़ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बेयर face होना चाहिए। तो इस तरीके से मसाज करके हम अपने फेस वॉश कर लेंगे। फेस वॉश करने के लिए एक बहुत ही अच्छा फेस वॉश का यूज करें जो आपकी स्किन को सूट करता हो। और जब भी आप फेस वॉश करें, face को बहुत ही अच्छी तरीके से मसाज करें और फिर नॉर्मल वाटर से फेस वॉश कर ले। इससे आपकी स्किन क्लीन के साथ साथ जो टैनिंग होती है थोड़ी बहुत वो भी हट जाती है। यहाँ पे हमने फेस वॉश कर लिया है। नेक्स्ट हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं, प्रेप करने वाले हैं अपने स्किन को। जो हमारा bleach है श्रेयस कॉस्मेटिक्स का गोल्ड bleach, उसमें आपको एक तो स्किन प्रेप करने के लिए एक लोशन दिया गया है जो कि आपको bleach करने से पहले लगाना है। ये जो लोशन मैं लगा रही हूँ ये वाला। नेक्स्ट उसमें आपको क्रीम और जो एक्टिवेटर होता है वो मिल जाता है, जो इसके बाद आपको उस क्रीम और एक्टिवेटर को मिक्स करके अप्लाई करना है, जो कि ब्लीचिंग का काम करेगा आपकी स्किन पे। और फोर्थ जो है उसमें आपको एक एलोवेरा जेल टाइप का मिलता है जो कि आपकी स्किन को थोड़ी सूद करती है, क्योंकि bleach करने से क्या होता है ना, स्किन में थोड़ी सी इरिटेशन या जलन तो होती है, इसीलिए bleach जो है बहुत ही फ्रिक्वेंटली नहीं करना चाहिए। अगर कुछ स्पेशल ओकेजन होता है ईयर में एक से दो बार आप कर सकते हैं, इससे उतना ज़्यादा हार्म नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने अपने स्किन को प्रेप कर लिया है और यहाँ पे एक्टिवेटर और क्रीम को मैंने मिक्स कर लिया है।
आपकी स्किन को।
अभी मैं अपने face पर इसे अच्छी तरह से तरीके से अप्लाई कर लूँगी। bleach को अप्लाई करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो हेयर लाइन है, आईब्रोज है और आईज़ की पास वाले एरिया को बचाते हुए करना है। इससे थोड़ी सी जो हेयर का कलर है वो तो ग्रे हो ही जाता है और जो आईज़ के आसपास की जो एरिया होते हैं वो सेंसिटिव और डेलिकेट होती है, तो उसे आपको बचाना है। और हल्की सी जलन होना और आँखों में पानी आना bleach में ये बहुत ही कॉमन सा है, बट ऑक्सी bleach और गोल्ड bleach में ये वाला प्रॉब्लम मैंने नहीं फेस किया है, मतलब मैं उसको यूज कर चुकी हूँ। तो ऑक्सी bleach में ये जलन वाली प्रॉब्लम नहीं होती है, तो आप ऑक्सी bleach को ट्राई कर सकते हो। ऑक्सी bleach भी काफ़ी अच्छा bleach है और देखते हैं इस bleach का रिजल्ट कैसा होता है। तो अच्छी तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है। आपको जब भी आप bleach करेंगे अपने ईयर्स को और नेक वाले एरिया को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। इससे क्या होता है ना, face तो बहुत ग्लो करता है और ईयर्स और नेक जो है वो डार्क लगता है, इसकी वजह से ख़राब लगने लगता है, इसलिए उसको आप ज़रूर कवर कर लें। bleach की एक इवन लेयर अपने face, नेक और ईयर्स पे अप्लाई करने के बाद आपको अपने स्किन की जो शेड है उसके अकॉर्डिंग टाइम तक रखना है। जैसे जो फेयर शेड होते हैं उनको ज़्यादा देर रखना होता है और उससे कम फेयर वाले कम टाइम के लिए रखते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है ना, जो face पे facial hairs होते हैं उसकी कलर बहुत ज़्यादा ग्रे हो जाने पे क्या होता है ना कि आपके कलर से मैच नहीं करता, वो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता। मेकअप वगैरह भी करेंगे तो वो अलग से नज़र आते हैं। तो इस bleach में मैं 15 टू 20 मिनट 20 मिनट्स में रखूँगी और उसके बाद इसे मैं रिमूव कर लूँगी। bleach करने का जो बेस्ट टाइम होता है ना वो इवनिंग के टाइम पे होता है, क्योंकि इसके बाद अगर आप बाहर जाते भी हो ऐसे अवॉइड करना बेस्ट होता है, क्योंकि bleach करने के बाद भी आपको एटलीस्ट 24 आवर्स तक face पे कुछ भी अप्लाई नहीं करना है, नहीं ना ही फेस वॉश, सोप, कोई फेस पैक, कुछ भी नहीं, क्रीम वगैरह कुछ भी नहीं यूज करना है। तो ये एक कारण होता है। और दूसरा कारण ये होता है कि धूप के संपर्क में तो बिल्कुल भी नहीं आना है। जितना धूप अवॉइड कर सकते हैं आपकी स्किन के लिए उतना अच्छा है। और आपको अवॉइड करना है जैसे गर्म पानी या फिर किचन में खाना बना रहे हैं तो उसे भी थोड़ा सा अवॉइड करना है जिस दिन एटलीस्ट bleach करते हो उस समय। ये क्या करता है ना, स्किन को हार्म पहुंचाता। यहाँ पे मुझे bleach अप्लाई किए हुए ट्वेंटी मिनट्स हो गया है। आप देख सकते हो पानी आ रहा है आंखों में।
और
ये रहा इंस्टेंटली जो टैनिंग वगैरह होती है ना face की हटा देता है और एक ग्लो आ जाता है face पे। टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव की है। जो bleach का काम है वो बहुत अच्छे से हुआ है, face पे ग्लो भी आया है जो आप देख सकते हैं। अभी मैं जाती हूँ अच्छे से क्लीन करके आती हूँ। ये आ, मैंने शावर ले लिया है और आप देख सकते हैं थोड़ा टाइम हो चुका है, face पे एक चमक आ गई है एक डेढ़ घंटे में। मैंने अभी face पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है। अभी मैं इसका जो पोस्ट bleach जेल है, मतलब एलोवेरा जो है सूद करने के लिए स्किन पे, वो अप्लाई करूँगी। आप देख सकते हो मेरी जो पहले वाली स्किन है उसमें टैनिंग आप फोरहेड्स वगैरह पे देख सकते हो काफ़ी है, इसमें टैनिंग आपको नहीं दिखेगी। और जो मेरे हाई पॉइंट्स है वो काफ़ी ज़्यादा साइन भी है चेहरे पे। तो ये अच्छा bleach है, ये मुझे अच्छा लगा bleach. इस bleach को मैंने परचेज किया है अमेज़ॉन से, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप सभी को भी अगर लेना हो तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। bleach काफ़ी अच्छा है और इसमें मेरे को लगता है इतना ज़्यादा क्वांटिटी है ना, मुझे लगता है पाँच से छः लोग आराम से यूज कर सकते हैं नेक ईयर्स को कवर करते हुए। क्वांटिटी काफ़ी अच्छी है।
सो फ्रेंड्स, ये रहा इस bleach का रिज़ल्ट। आप सभी देख के बताओ आपको कैसा कोई डिफरेंस दिख रहा कि नहीं, और आप लोग भी ट्राई करना और आपको कैसा रिजल्ट मिला मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। और जल्द ही बहुत सारे और भी skin care के वीडियोज़ आने वाले हैं, जैसे फेशियल किट और फेशियल के जो फेशियल करके मैं आपको दिखाऊंगी आप कैसे घर पे ही कम बजट में फेशियल कर सकते हैं, अपने skin care कर सकते हैं। तो ये रहा आज का एक छोटा सा वीडियो, होपफुली आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा और आपको अच्छा भी लगेगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।